Hello everyone, welcome back to our channel. तो हम पढ़ रहे थे Power Sharing, जो कि चैप्टर 1 है Class 10th Political Science का। तो हमने इसमें बात करी थी कि दो कंट्रीज़ की हम कंपैरिजन कर रहे हैं, बेल्जियम की एथनिक कंपोजिशन की बात करी और श्रीलंका की एथनिक कंपोजिशन की बात करी। बेल्जियम में हमने देखा कि तीन लैंग्वेज स्पीकिंग, अ, पीपल रहते हैं, डच, फ्रेंच और जर्मन। इसके अलावा श्रीलंका में हमने देखा कि सिन्हाला स्पीकर्स रहते हैं और तमिल स्पीकर्स रहते हैं, और तमिल के अंदर सब डिवीजन है श्रीलंकन तमिल्स की और इंडियन तमिल्स की। ठीक है, तो ये हमने इसकी एथनिक कंपोजिशन की बात करी थी पहले पार्ट में। आज हम बात करेंगे कि श्रीलंका ने कैसे इस मेजॉरिटी माइनॉरिटी वाला जो इनका, अ, स्टेटस था उसको कैसे उन्होंने, अ, ठीक करने की कोशिश करी या कैसे उसको कॉन्स्टिट्यूशन में अपनाया, क्या उसमें प्रॉब्लम्स आई, क्या वो बेल्जियम से बेहतर था या नहीं बेहतर था, क्या वो अच्छा मेथड था कि नहीं मेथड था, क्या हिस्ट्री रही उसकी, उसकी वजह से क्या हुआ, ये सब कुछ हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो टॉपिक भी यही है आज का, मेजॉरिटिज्म इन श्रीलंका। तो Sri Lanka emerge as an independent country in 1948। India 1947 में इंडिपेंडेंट हो गई थी, श्रीलंका हुई थी 1948 में इंडिपेंडेंट फ्रॉम ब्रिटिशर्स। इसके अलावा the leaders of Sinhala community sought to secure dominance over government by virtue of their majority. अब जो सिन्हाला कम्युनिटी थी, दो टाइप की कम्युनिटी थी, सिन्हाला कम्युनिटी और तमिल कम्युनिटी। तो सिन्हाला कम्युनिटी ने कोशिश करी कि अपनी मेजॉरिटी जताते हैं वो श्रीलंका के ऊपर, ठीक है, और अपनी गवर्नमेंट बनाते हैं और अपनी मेजॉरिटी जताते हैं, तमिल्स को ज़्यादा राइट नहीं देंगे, अपनी ही मेजॉरिटी रखेंगे। तो एक इलेक्टेड गवर्नमेंट तो बनी, पर जो सिन्हाला, क्योंकि सिन्हाला के जो लोग थे वो ज़्यादा थे, इसलिए डेमोक्रेसी में, अ, मतलब उनकी जो गवर्नमेंट बनी उसमें भी सिन्हाला के लोग ज़्यादा थे। तो उन्होंने कुछ ऐसे स्टेप्स लिए जो कि, अ, एस्टैब्लिश करने वाला था मेजॉरिटेरियन को। मेजॉरिटेरियन क्या होता है? A belief that majority community should be able to rule a country. Majoritarian ये होता है कि एक ऐसा विश्वास, एक ऐसी चीज़, एक ऐसा बिलीफ कि जो, अ, मेजॉरिटी है सिर्फ वो उनको ही देश पे राज करना चाहिए, माइनॉरिटी के जो इक्वालिटी उनको इक्वल नहीं रखना चाहिए, उनको कम राइट्स देने चाहिए, और जो, अ, मेजॉरिटी के लोग हैं उनको ही फेवर करना चाहिए अलग-अलग रीजन्स में। तो एक तो बहुत गलत बात थी। बाकी इस चीज़ की वजह से तो हमें पढ़ के ही पता लग रहा है। तो इस चीज़ से क्या-क्या हुआ आगे, उन्होंने क्या-क्या स्टेप्स लिए ये, अ, मेजॉरिटी अ, अचीव करने के लिए, वो हम पढ़ते हैं। तो 1956 में एक एक्ट पास हुआ, ठीक है, जिसमें सिन्हाला रिकॉग्नाइज की गई ओनली ऑफिशियल लैंग्वेज, मतलब तमिल और सिन्हाला दोनों लैंग्वेज बोली जाती है श्रीलंका में, पर एक एक्ट पास कर दिया 1956 में जिसमें बोला गया कि जो सिन्हाला है वही ऑफिशियल लैंग्वेज होगी। तो अगर हम इंडिया से कंपैरिजन करें तो इंडिया में 22 लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेजेस बोला जाता है, मतलब कोई भी एक, अ, सॉरी 22 लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज बोला जाता है, तो कोई भी एक ऐसी लैंग्वेज नहीं है, ठीक है, जिसको हमने फेवर करा, ना हिंदी है ना ऐसी इंग्लिश है, ठीक है। तो वहाँ पर क्या हुआ, सिन्हाला और तमिल दो लैंग्वेजेस है, पर उन्होंने सिन्हाला को अपनी नेशनल लैंग्वेज, ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया।
उसके बाद the government followed preferential policy that favour Sinhala applicants for university position government job. Government ने कुछ ऐसी पॉलिसीज निकाली जो सिन्हाला के एप्लीकेंट्स, मतलब सिन्हाला के जो स्टूडेंट्स थे, सिन्हाला कम्युनिटी से बिलोंग करने वाले, उनको गवर्नमेंट जॉब में फेवर किया जाएगा, उनको यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए फेवर किया जाएगा। मतलब तमिल को पीछे कर रहे थे, पहले सिन्हाला को उन्होंने ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिया, तमिल को नहीं बनाया। इसके अलावा पॉलिसी ऐसी बनाई गई जिससे जो सिन्हाला वाले बच्चे हैं वो उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाए गवर्नमेंट जॉब में। इसके अलावा एक और कॉन्स्टिट्यूशन का एक एक्ट निकला जिसमें बोला गया कि जो श्रीलंका का स्टेट है वो सिर्फ बुद्धिज़्म, श्रीलंका में रहने वाले लोगों को बुद्धिज़्म ही फॉलो करना है। और हमने ऊपर बात की थी जो तमिल स्पीकर्स हैं वो मुस्लिम्स और इंडियंस हैं, मतलब तमिल स्पीकर्स को बहुत इन्होंने इग्नोर करा, उनको पीछे ढकेलने की कोशिश करी। इन गवर्नमेंट मेजर्स की वजह से क्या हुआ, एक के बाद एक के बाद एक चीज़ें हो रही थी। पहले लैंग्वेज हुआ, उसके बाद फिर हमारा गवर्नमेंट जॉब्स वाला स्टेप हुआ, फिर हमारा रिलीजन वाला स्टेप हुआ। तो इसकी वजह से जो श्रीलंकन तमिल्स के उनको ऐसा लग रहा था कि वो एक एलियन नेशन में, मतलब एलियनेशन की फीलिंग आने लगी उनके अंदर, मतलब वो अपने ही देश में वो अपने आप को अपना नहीं, उनका देश उनको अपना नहीं रहा था, वो एलियन की तरह उनके साथ बिहेव कर रहा था, एलियन जैसे कि बाहर से कहीं से आए हैं, ठीक है, ऐसे उनके साथ बिहेव कर रहा था, ठीक है। उनको ऐसा लगने लगा कि कोई भी ऐसी पॉलिटिकल पार्टी नहीं है श्रीलंका के अंदर जो कि उनके कल्चर को, उनके लैंग्वेज को सपोर्ट करे, उनके रिलीजन को सपोर्ट करे। उनको ऐसे लगने लगा जो जो कॉन्स्टिट्यूशन है और गवर्नमेंट पॉलिसीज़ है, उन्होंने उनको इक्वल राइट नहीं दिया, ना पॉलिटिकल राइट इक्वल दिया, उनको डिस्क्रिमिनेशन किया गया, डिस्क्रिमिनेट किया गया किस चीज़ में, जॉब्स लेने में, अपॉर्चुनिटीज़ में, उनका जो इंटरेस्ट था, जो उन जो चीज़ वो चाहते थे, जो उनकी इच्छा थी, उनको इग्नोर किया गया। इसकी वजह से क्या हुआ, जो रिलेशंस थे तमिल्स के बीच में और सिन्हाला के बीच में, वो धीरे धीरे करके ख़राब होते चले गए, क्योंकि ऐसे मेजर्स लिए गए थे जैसे तमिल जो थे वो नाराज़ थे और उनके राइट्स को सुना नहीं जा रहा था, इसलिए जो सिन्हाला कम्युनिटी है और जो तमिल कम्युनिटी है उनके बीच में जो है तनाव पैदा होना स्टार्ट हो गया। श्रीलंकन तमिल्स ने एक पार्टीज लॉन्च की, स्ट्रगल्स लॉन्च किया जिससे तमिल को भी ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया जा सके सिन्हाला के साथ में। इसके अलावा उन्होंने प्रोटेस्ट लॉन्च किए कि इक्वालिटी राइट्स मिलने चाहिए एजुकेशन में, तो कम से कम गवर्नमेंट जॉब्स में और यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए सिन्हाला को प्रेफर ना करें, दोनों को इक्वल बेसिस पे रखें। पर ये जो इनकी डिमांड्स थी, ये जो गवर्नमेंट थी श्रीलंका की, उन्होंने रिपीटेडली उसको डिनाइन कर दिया, मतलब मना करते गए। और नाइनटीन एटीज़ में काफ़ी सारी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन थी, वो इसलिए अब ऐसे डिमांड करने लगी, उन्होंने को लग गया कि श्रीलंका में तो उनकी ये डिमांड्स नहीं मानी जाएंगी, तो वो एक अपना नया देश की डिमांड करने लगे जिसको बोलते हैं तमिल एलम स्टेट, ठीक है। नॉर्थ एंड ईस्टर्न पार्ट में, क्योंकि नॉर्थ हमने ऊपर पढ़ा था, नॉर्थ और ईस्ट पार्ट में ही जो तमिल थे वो कॉन्सेंट्रेटेड थे, वहीं पे उस रीजन्स में रहते थे, तो वहाँ पे डिमांड होने लग गई कि हमें अपना एक अलग देश चाहिए जहाँ पे सिर्फ तमिल लोग रहें, क्योंकि उनको पता लग गया था कि श्रीलंका की जो गवर्नमेंट है वो उनके राइट्स को नहीं मानेगी। तो अब गवर्नमेंट उनके बातों को नहीं मान रही थी, लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे, और प्रोटेस्ट जब होता है तो क्या होता है कि लड़ाइयाँ हो गई दोनों कम्युनिटीज़ के बीच में, सिन्हाला स्पीकर्स के बीच में जो सिन्हाला गवर्नमेंट थी और जो लोग थे उसके बीच में, और जो तमिल प्रोटेस्टर्स थे और जो तमिल स्पीकिंग लोग थे उनके बीच में जो लड़ाई हो गई, और इसको हम बोलते हैं सिविल वॉर। सिविल वॉर क्या होती है? पहले तो होती है वॉर, वॉर होती है जो दो देशों के बीच में लड़ी जाती है, जैसे इंडिया पाकिस्तान का वॉर हुआ था, इंडिया चाइना का वॉर हुआ था। पर सिविल वॉर क्या होती है? सिविल वॉर होती है जब एक ही देश के अंदर लोग आपस में लड़ रहे होते हैं, मतलब एक ही देश के नागरिक आपस में लड़ रहे होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हरियाणा पंजाब वाले आपस में लड़े तो उसको हम सिविल वॉर बोलेंगे। अगर इंडिया पाकिस्तान के साथ लड़ेगा तो हम उसको वॉर बोलेंगे। तो सिविल वॉर हो गया क्योंकि एक ही देश के अंदर तमिल और सिन्हाला दो लोग कम्युनिटीज़ हैं, वो आपस में लड़ रही थी। तो ये सिविल वॉर के अंदर टर्न हो गया, जिसकी वजह से काफ़ी लोगों की डेथ हुई, काफ़ी लोगों को मार दिया गया, काफ़ी फैमिलीज़ को फोर्स किया गया कि उनको कंट्री छोड़ के भागना पड़े काफ़ी, क्योंकि उनको खाने पीने की दिक्कत हो रही होगी, लड़ाई झगड़ा इतना हो रहा था, वायलेंस इतना हो रहा था, तो सेफ प्लेस ढूँढने के लिए उन्होंने कंट्री लीव कर दी। ठीक है, श्रीलंका का हमने रिकॉर्ड देखा है पहले भी कि ब्रिटिश टाइम में भी वो अच्छा डेवलप कर रहा था, इकोनॉमिक डेवलपमेंट अच्छी थी, एजुकेशन भी अच्छी थी, उसमें हेल्थ भी अच्छी थी, पर सिविल वॉर के चलते नाइनटीन एटीज़ के चलते जो सिविल वॉर हुआ था उसकी वजह से वो काफ़ी पीछे रह गया। अभी भी हम देख रहे हैं श्रीलंका इतना अच्छा परफॉर्म नहीं करता है। तो पहले वो अच्छा परफॉर्म कर रहा था, पर ऐसे सिविल वॉर और जो उन्होंने सिन्हाला और तमिल स्पीकर्स के बीच में एक दरार पैदा करी, उसकी वजह से जो है ये सिविल वॉर पैदा हुआ और सिविल वॉर की वजह से उनकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट थी जो पीछे हो गई काफ़ी ज़्यादा। ठीक, और ये सिविल वॉर था नाइनटीन एटीज़ में जो स्टार्ट हुआ था, वो ख़त्म हुआ 2009 में। तो आप सोच सकते हो कि इस सिविल वॉर की वजह से श्रीलंका को कितना नुकसान हुआ। तो ये था श्रीलंका का मॉडल, श्रीलंका ने क्या-क्या किया, कैसे उन्होंने सिन्हाला को सुप्रीमेसी दी और सिन्हाला को मेजॉरिटी बनाने की कोशिश की और माइनॉरिटी के राइट्स को उन्होंने अपनाया नहीं। तो अब आगे हम बात करेंगे कि बेल्जियम ने ऐसा क्या किया, बेल्जियम ने भी क्या डच और फ्रेंच में ऐसी डिस्क्रिमिनेशन करी, क्या उन्होंने फ्रेंच को ज़्यादा सपोर्ट किया, क्या उन्होंने डच को ज़्यादा सपोर्ट किया, उन्होंने दोनों को इक्वल रखा। ये हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.